हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। By selling 130 cassettes a man gains and amount equal to the selling price of 15 cassettes, find the gain percent. देखो क्वेश्चन कर रहा है कि 130 कैसेट बेचने पे, 130 कैसेट बेचने पे एक आदमी को जो प्रॉफिट होता है वह 5 कैसेट बेचने के बराबर होता है। मतलब जो है एक आदमी है जो क्या करता है, कैसेट बेचता है। जब वो 130 कैसेट बेच देता है तो उसके बाद वो प्रॉफिट देखता है, तो उसे जो प्रॉफिट हुआ, हुआ, हुआ होता है वह उसके 5 कैसेट बेचने के बराबर हो-, हुआ होता है। तो बताना है कितने परसेंट का उसे गेन हुआ है। तो चलो देखो गेन कितना हुआ है, तो देखो उसे जो गेन हुआ है, समझना, उसे गेन हुआ कितना के S P of, S P of 5 cassettes, ठीक है, कैसेट मतलब जो है उस आदमी जो है, जो भी आदमी है, जब 130 कैसेट को वह बेचता है तो उसके बाद वह देखता है कि हमें कितना प्रॉफिट हुआ है, तो देखता है कि जो प्रॉफिट मुझे हुआ है वो 5 कैसेट के बेचने के बराबर हुआ है, ठीक है। इतना यह स्टेटमेंट को आप ध्यान दें, ठीक है। देखो इसको रेड पेन से हम डार्क कर दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देखो, अब देखो 130 कैसेट, तो अगर वह 130 कैसेट बेचा होगा तो 130 कैसेट को कितना बेचा होगा, तब तो जाकर उसे प्रॉफिट हुआ होगा। तो हम मान लेते हैं, हमको नहीं पता है कि वह आदमी 130 कैसेट को कितना में बेचा होगा, तो हम मान लेते हैं कि वह 130 कैसेट को एक्स रुपीज में बेचा होगा, ठीक है, समझना। तो, तो क्या 130 कैसेट, तो हम मान लेते हैं S P of, S P of 130 cassette, S P of 130 cassette be X rupees, ठीक है। हम मान लेते हैं भाई, हमको नहीं पता है कि वह बंदा जो है वह 130 कैसेट को कितना में बेचा है, नहीं मालूम है, तो हम मान लेते चल भाई उस कैसेट को हमने एक्स रुपये में बेच दिया। अगर वह 130 कैसेट को एक्स रुपीज बेचता है तो एक कैसेट का दाम कितना होगा, तो देखो और ज़्यादा के लिए दिया, एक के लिए निकालना होगा, तो हम क्या करेंगे, सिंपली जो होता है इसे डिवाइड कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर दिखा है 5 कैसेट का एसपी निकालना है, पहले गेन की इक्वल है 5 कैसेट, इसे सॉल्व करने के लिए मुझे चाहिए ना कि 5 कैसेट के एसपी कितने, कितना है, वो 5 कैसेट कितना में बेच रहा है कि उतना उसको प्रॉफिट हुआ है। तो मान लेते हैं एक कैसेट के दाम इतना रुपया है तो एसपी इतना रुपया है, तो 5 कैसेट का एसपी, यहाँ पे देखो इसका मतलब है एसपी, एसपी है, 5 कैसेट का एसपी कितना होगा, एक्स बाई 130, एक कैसेट का दाम, एक कैसेट का एसपी इतना रुपया है तो 5 कैसेट एसपी कितना होगा, सिंपली मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। देखो 5 से ये कितना बार कैंसिल होगा, तो 5 टू ज़ा आपका 5 टू ज़ा 10 और आपका कितना हुआ 330, मतलब फाइव सिक्स ज़ा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी हो गया, 26, that means X by 26।
मतलब है कि एसपी ऑफ जो है five cassettes, SP of five cassettes कितना हो गया, एसपी ऑफ फाइव कैसेट कितना हो गया, एक्स बाई ट्वेंटी सिक्स हो गया। मतलब जो है फाइव कैसेट्स का जो एसपी है वह कितना में है, एक्स बाई ट्वेंटी, मतलब जो पाँच कैसेट जो है वह एक्स बाई ट्वेंटी सिक्स में बेचा होगा। तो उसे गेन कितना इक्वल लिख दूँ, तो गेन उसे हुआ है फाइव कैसेट के एसपी के बराबर, इसका मतलब उसे गेन हुआ है x by twenty six rupees उसे गेन हुआ है। तो देखो आपको गेन भी दिख गया और एसपी भी दिख गया। तो देखो अगर वह 130 कैसेट बेचा होगा, समझो मेरी बात को, मेरी बात को समझने की कोशिश करो कि अगर वह 130 कैसेट को बेचा होगा तो कहीं से ना कहीं खरीदा तो भी जरूर होगा। तो 130 कैसेट को कितना में खरीदा होगा वो, तो उसका हम निकाल लेते हैं अब CP of 130 cassettes, CP of 130 cassette. तो हम अब निकाल लेते हैं कि अगर वह बंदा 130 कैसेट को एक्स रुपये में बेचता है और उसे एक्स बाई ट्वेंटी सिक्स प्रॉफिट होता है, तो बताओ कि वह वाकई में 130 कैसेट कितना में खरीदा होगा। तो आप जानते हैं <coughs> सॉरी, देखो 130 कैसेट का सीपी कितना होगा, तो इसके लिए क्या करेंगे, सीपी का फॉर्मूला क्या होता है, SP minus of SP minus of gain होता है, एसपी माइनस ऑफ गेन होता है। तो एसपी कितना है, एसपी 130 कैसेट का एसपी कितना है, वह आपका है एक्स रुपीज, मतलब 130 कैसेट को उसने एक्स रुपीज में बेचा है, उसे गेन कितना रुपया हुआ है, एक्स बाई ट्वेंटी सिक्स हुआ है, एक्स बाई ट्वेंटी सिक्स। अब देन यहाँ कुछ नहीं तो वन, देन आप क्या करेंगे, वन और ट्वेंटी सिक्स का एलसीएम लेंगे तो हमारा ट्वेंटी सिक्स आएगा, वन से ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड करेंगे देन ट्वेंटी सिक्स बार में वह कैंसिल हो जाएगा, देन ट्वेंटी सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स एक्स होगा जी। और एक्स ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड करेंगे तो वन बार डिवाइड होगा, एंड देन वन से एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, तो आपका एक्स आएगा। डैट मीन्स ट्वेंटी सिक्स में से एक्स गया, twenty five x by twenty six होता है, ठीक है। इसका मतलब जो है 130 कैसेट का जो दाम होगा कितना होगा, twenty, twenty five x by twenty six. इसका मतलब है कि वह twenty five by twenty six x में खरीद कर वह एक्स रुपीज में बेच दिया, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, गेन परसेंट। तो गेन परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है जी, गेन परसेंट का फॉर्मूला होता है gain by CP into hundred, ठीक है। तो गेन कितना हुआ उसको, एक्स बाई ट्वेंटी सिक्स। अरे भाई देखो ना, उसे गेन इतना क्या हुआ, मतलब सीपी फाइव कैसेट की एसपी के बराबर है, तो हमने फाइव कैसेट के एसपी के वैल्यू फाइंड आउट कर लिया है, इसमें दिक्कत क्या बात है। अब सीपी कितना है, ट्वेंटी फाइव एक्स बाई आपका ट्वेंटी सिक्स इंटू हंड्रेड। तो देखो अब क्या करेंगे, देखो हम जानते हैं कि जब न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं और या डिनोमिनेटर न्यूमरेटर के साथ, एक्स या नीचे है तो सबसे ऊपर चला जाएगा, एक्स इंटू ट्वेंटी सिक्स, यहाँ से भी कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन आपको उसमें अभी समझ नहीं आता होगा, इसलिए मैं एक स्टेप ज़्यादा बढ़ जाता हूँ ताकि आपको अच्छा से फील हो को, ठीक है। तो twenty six upon twenty five x हो गया इंटू हंड्रेड हो गया, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स से ट्वेंटी सिक्स कैंसिल हो गया, कैंसिल हुआ ना जी, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड कितना बार में, फोर बार में, डैट मीन्स उसे जो है उस बंदे को कितना रुपया का प्रॉफिट गेन, कितना परसेंट का गेन हुआ है, फोर परसेंट का गेन हुआ है, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.